बिसमिल्यरमनुरहीम यह मैं इस वीडियो के अंदर आपको यह एक्स्प्लीन करने जा रहा हूं मड्यूल तो यहां पर सबसे पहले मैं इसका डिबॉक मोड जो है वह आप कर लेता हूं यहां पर हमारे पास होगा पिचार सर्विस के नाम से एक मड्यूल होगा यह पोर्टल इंप्लाई सेल्फ सर्विस के नाम सी है यह इस वकत इंस्टॉल है यहां पर यह नहीं आ रहा है हम पहले जाकर यूजर को अथराइजिशन अथराइस कर देते हैं यूजर के अंदर यह एडमिन है एडमिन के अंदर जाने के बाद यह मैंने इसको अथराइस कर दिया है यहां पर HR Service, यह Administrator इसको Save कर देते हैं, Okay, Save करने के बाद यह पेज इसको Refresh किये हैं, तो यह मेरे पास यहां पर HR Service का भी आ गया, दूसरा मड्यूल जो है वो Application, जो आपोजिशन रोकस्ट, यह already इंस्टॉल है, तो हम यहां पर सर्विस के अंदर जाते हैं, यहां पर एक Service क्रियेट करते हैं, जिसका हम नाम रखते हैं, जो आपोजिशन, पोजिशन रोकस्ट के नाम से, ठीक है, इस पोजिशन रोकस्ट इस पोड्ल यूजर, और यहां पर हम मॉडल देंगे, मॉडल कौन सा होगा, यह जो आपोजिशन रोकस्ट, यह मेरे पास आगया है, जो आपोजिशन रोकस्ट, ठीक है, बाई डिफॉल्ट अलाओ मैस्जिज इस ओके हैं, इसकी टाईटल फिल्ड कौन सी होगी, टाईटल फिल्ड यूजरी नेम फिल्ड हो जाती है, यहां पर मैं इसको open करता हूँ तो यह name field तो यह name field को ले लेते हैं state इसकी कोई state create कर रहे हैं यह status हमारा create हो रहा है तो यह status field आ गी है filter by किसे करना है यह filter by जो records है वो उसको show कैसे होंगे कौन से records show होंगे तो यह allow messages कर दिया है तो यह followers इसके अंदर और यह security group है यह security group apply होगा तो सिर्फ वही इसको authorized होगा तो यहां पर हम इसको open कर लेती है duplicate के अंदर और यहां पर मैं इसका जो portal है यह मैं admin से ही login कर रहा हूँ लेकिन आपने यह admin से login नहीं करना है यह portal user actually है वो login होगा तो इसको मैं validate कर देता हूँ validate करने के बाद मैं यह इसको publish कर देता हूँ publish करने के बाद अब हम इसको refresh करती है तो यह यहां पर job position request यह देखें आ चुकी है अब job position request के ओपर मैंने click किया यह सारा कुछ अभी blank आ रहा है तो इसको हम देखते जाते हैं मैं आपको बता देता हूँ यह edit किया edit करने के बाद यह create का option यहां पर देना है यह save इसको कर दी है save करने के बाद यहां पर यह देखें कि यह create job position request आ चुकी है अब इसके ओपर job position request के ओपर click किया है यहां पर submit का form तो आ रहा है लेकिन यहां पर किसी भी किसम का कोई data entry के लिए कोई form नहीं आ रहा है उसके लिए हमने क्या करना है उसके लिए हमने यह करना है कि यह जो service items नीचे आ रहा है तो यहां पर हम fields add करेंगे यह add a field करेंगे यहां पर हमने fill add करनी है, add a new कर दी, एक और में open कर लेता हूँ, duplicate के अंदर में जाता हूँ तो यहां पर हम देख लेते हैं कि job position request के अंदर कौन कौन सी जो required है job position request के अंदर में चला गया, यह back end से job request types जो है यह सबसे पहले यह important field है, तो यहां पर हम देखते है job position request type ठीक है, यह position request type है, और यह दो चीज़े है, यह कौन सी है position request type ID, position request type ID, I think यह ही है लेकिन यह non-storeable field है, यह है, ठीक है, तो हम सिरफ यह वाली field इसको add करेंगे, और यहां पर link field है, चुंके यह many to one है, many to one है, तो link field का मतलब यह है, कि यह जब record show होगा, तो वो इसकी कौन सी field के साथ होगा, तो यह name आगया है, यहां पर name के साथ होगा, और यह required हमारी field होगी, और operations कहांँ पर, यह create के अंदर show होगा, edit के अंदर यह फिर all के अंदर, हम create के उपर अब होगी करती हैं, यह कि create के साथ हमारे पास show होगा, डिस्प्ले कहां पर होगा, boot के अंदर, हमारे पास view के अंदर show होगा, isku हमने safe कर दीया, सेव करने के बाद यहां पर यह देखें कि यह जब मैंने क्रिक की है तो यहां पर चुँके record कोई नहीं है तो यह एक field जो है position request type यह हमारे पास आ गई है यह आप देख रहे हैं position request type यह हमारे पास एक field आनी शुरू हो गई है इसके अंदर data नहीं आ रहा तो हम जो job request type है उसके अंदर data create कर लेते हैं यह यहां पर मैं budgeted position कर लेता हम for new position budgeted budgeted position यह मैंने कर दिया है छीक है जी ओके यह budgeted position के अंदर चले गए और यहां पर जाने के बाद यह देखें जब मैं इसको refresh करता हूँ तो अब यह मेरे पास budgeted position का एक data मेरे पास आना स्टार्ट हो गया ठीक है यह हमारे पास आगी अब दूसरी field हमारे पास कौन सी है अगर मैं यहां पर application के अंदर job position request के अंदर चला जाता हूँ तो उसके बाद job position जो है यह मेरे पास आनी चाहिए तो यहां पर मैं edit करता हूँ edit करने के बाद यहां पर हम दूसरी field लेते हैं job position की यह job idea यह हमें चाहिए इसको भी link हमने करना है किस field के साथ यह name field के साथ करना है यह label है label भी जो हम रख सकती है यह हमने इसको भी required कर दिया यह create कर दिया और उसके बाद यह both हमने कर दिया यह हमारे पास आ गया है इसको save कर दिया save करने के बाद यह यहां पर देखें यह job position request भी आ गई है ठीक है इसी तरीके से जितनी भी fields है request on, need on, department जो है वो भी यहां पर mandatory आ रहा है लेकिन required employees जो है यह जरूरी है यहां पर हमने यह देखना है number of recruitment जो है वो हमने लेके आना है ओके जी यहां पर मैं edit करता हूँ और इसके बाद यहां पर add of field करता हूँ और number यह number of field का नाम क्या है required employees number of recruitment ठीक है जी number of recruitment यह देखने चाहिए इसको भी यहां पर heading अगर मैंने change करनी है तो required employees मैंने कर दिया ठीक है यह creation के ओपर हमें चाहिए और यह both view के अंदर हमें चाहिए both view का भी मैं आपको बताता हूँ के both view के अंदर क्या चीज़ है यह इसको save कर दिया है save करने के बाद यहां पर यह number of required यह employees भी आ चुक है ठीक है अच्छा अब इसके बाद number of employees आ गया है यह सारे हमें request on, need on यह भी हम create करते हैं date request और date planned यह दोनों लेके आते हैं यह date fields है date request date request है और date यह मेरे पास date request हागी है अच्छा जी इसको हमने कर लिया है operations के अंदर हमने create और यहां पर हमने इसको both दे दिया है और यह required भी होगी उसके बाद जो दूसरी date है यह planned date यह हमारे पास आगी है planned date का need on है अगर हम need on इसका label कर दिया है यह required कर दिया है और यह इसके बाद यह both कर दिया है उसके बाद हमारे पास यह description है description के बाद यहां पर हमारे पास preferences भी है अगर हमने यह preferences देनी है यह fields भी उदर display हो जाएंगी फिलहाल यहां पर एक मैं description की field जो है वो display करवा देता हूँ यहां पर remarks यहां पर description जो है वो उसकी field आ जाएगी requirement और यह mandatory हम नहीं करेंगे यहाँ पर हम create कर देते हैं और यहाँ पर both कर देते हैं अच्छा अब एक और field जो है वो हमने display नहीं करवाई वो है name field यह हमने reference की field यह automatically एक number generate हो रहा है तो यह number generate करके हम उसको क्या करते है reference के साथ उसके अंदर हम data enter नहीं करेंगे क्योंके वो automatically generate हो रहा है तो इसको हम वैसे ही छोड़ देते हैं create को और view जो है वहाँ पर हम show करवा देते हैं और उसके बाद हम यह कहते हैं जी के यह record के साथ link भी हो जाए मतलब यह इसको जब हम click करेंगे तो यह हमारे पास यह available होगी अब यहाँ पर यह हमारे पास यह इस तरह का एक view आ चुक है अब थोड़ी सी हम इसकी setting भी कर लेते हैं कि यह setting किस तरीके से होज़े setting के लिए हमारे पास यहाँ पर option मुझूद है यह services के अंदर fields variant का यहाँ पर हम variant create करेंगे यहाँ पर हम कर लेते हैं variant group 01 यह हमने कर लिए add a line के अंदर यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि कुछ heading आज़े यहाँ पर position request के नाम से position request उसका name रख दिया description वहाँ पर क्या होगी description अगर नहीं भी देते तो यहाँ पर 6 column इसके होंगे और उसके बाद हम कहते हैं जी position डिटेल या फिर हम इसका नाम रख देते हैं basic और इसका नाम हम रख देते हैं detail और उसके बाद फिर हम यहाँ पर column 6 कर देते हैं और उसके बाद हम मैं एक रिमार्क्स का ग्रूप बना देता हूं और इसको मैं कहता हूं जी के ये इसके कॉलम जो है वो बारा होना चाहिए ये सेफ के अंदर चले गए अब ये सरुसिस के अंदर गए जो आपोजिशन रुक्वेस्ट एडिट मैंने यहां पर किया यहां पर ये जो एक तो इसको हम उपर ले जाते हैं ये नेम को मैं उपर ले गया हूं नेम को उपर ले जाने के बाद यहां पर ये फील्ड वेरियंट ग्रूप सारे हैं इसको देने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये क्रियेट नहीं कर रहे हैं उके उससे पहले हमें क्या करना एडिट और यहां पर फिल्ड विरियंट सेलेक्ट की है यह विरियंट सेलेक्ट हो गया है उसके बाद मैं यहां पर यह जो विरियंट है यहां पर सेलेक्ट कर लेता हूं यह बेसिक आ गया पहला यह दो कालम बेसिक के अंदर आ गए अच्छा जी फिर यह यह बेसिक के अंद तेंडर तीन चीजी आ गई और यह जो दो चीजें और डेट जेंघींगे अदर के नम देंजेंग हैं लिखने पेज्वेड अभर motherf Coloss रिक्रस दिखेंび कि आपर यह इस तरीके से भीव्य आ रहाएं हम इसको रिफ्रेश्नु स्क्र. हैं कि हमारे पास क्या चीज़ होती है क्या चीज़ होती है क्यों के यहां पर यहां पर यह exception जो है यह हैंडल करनी पड़ेगी यहां पर वो हमें error दे रहा है field status variant के अंदर यहां पर कह रहा है जी के यह description जो है यह blank नहीं हो सकती तो यह इसका नाम हम dates कर देते हैं और यहां पर मैं इसको requirements कर देता हूं ठीक है यह हमने कर लिया अब यहां पर जाने के बाद इसको refresh करते हैं तो यह देखें यह यह यहां पर view आ गया है लेकिन यह view जो है यह problem कर रहा है view हमारे पास जो है वह ठीक नहीं आ रहा यह च्छी च्छी कालम के साथ अगर मैं इसको च्छी करता हूं तो फिर ही अब मुझे यह क्या कहता है नहीं यह view हमारे पास ठीक नहीं आया यह जो card है यह हमारे पास ऊपर जाना चाहिए यह card जो है यह नीची आ चुक है बाकि जो display है वो बिल्कुल ठीक है ठीक है यह हम setting कर वाते हैं यह थोड़ा सा इसके अंदर यह view के अंदर problem आ रहा है अब यहां पर यह position request यहां पर select की और उसके बाद यह जो भी data यह enter करने के बाद submit करेंगे तो यह record create होना चाहिए अब मैं वापिस आता हूं यहां पर job position request के ओपर अभी यह आपने चेक करना है create करके यह अभी मैं एक manually create करता हूं budgeted position आ गई यह back end से create करता हूं department आ गया requested by अच्छा यह requested by admin है ठीक है admin कर रहा है यह save मैंने कर दिया अब यह देखें कि यह followers admin के अंदर है तो यह follower हमने दिया था admin के अंदर तो यह देखें यह यहां पर record जो है show हो गया है यह हमने reference को link कर यह इतर के यह धर देखें यह हम इसको देखते हैं कहाँ पर हम गये job request के अंदर यहां पर हमने reference को जो है वो link करवाया था यह link record करवाया था तो इसका मतलब यह है कि यह detail जो है page यहां पर open होगा link को उपर click करेंगे तो यह detail page जो है हमारे पास open हो गया वाप यह इसके कुछ प्रॉबलम्स है, यह इसको भी highlight करें, यह क्या प्रॉबलम्स हैं, तो यह देखीं, यह हमारे पास आ चुका है, ठीक है, अच्छा जी, वापिस हम आजाते हैं, यहाँ पर, यह create request, तो यह इस तरीके से, यह हमारा, जो है já, वो module.com करेगा, नेकिन यहाँ पर, यह जो job request कर रहे हैं इसको हमें बेतर करने की जरूरत है Thank you